आज की इस वीडियो में आप सभी को क्लास टेंथ में जितने भी बच्चे हैं जिन्होंने कल Set 1 का पेपर दिया है, क्वेश्चन पेपर कोड देख सकते हैं आप सभी यहाँ पर thirty slash two slash one और यहाँ पर series P P Q Q C slash two. और यहाँ पर ये पेपर मैं आप सभी को पूरा पूरा सॉल्व कराने जा रहा हूँ। ये आपका STANDARD पेपर है मैथमेटिक्स का। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं ये मैथमेटिक्स का पेपर है STANDARD का, जो आपका थ्योरी बेस्ड हुआ था। 40 मार्क्स का ये आपका टोटल, और आपको इसमें 2 घंटे मिले थे पेपर करने के लिए। आपसे मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपने कितना स्कोर किया इस वाले पेपर में। और ये जितने भी क्वेश्चन रहेंगे ये सारे के सारे सेट में आए हुए क्वेश्चन है, और कुछ कुछ क्वेश्चन अलग अलग है, तो फिर वो आप मैनेज कर लीजिएगा। बाकी ये सारे के सारे क्वेश्चन मैं आपको कराने जा रहा हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्टिंग करते हैं। Solve the quadratic equation x square plus में two under root two x minus six is equal to में जीरो फोर एक्स। यहाँ पर आपको एक्स की वैल्यू बतानी है। मैं इस क्वेश्चन को आपको कराता हूँ। ये आपका क्वेश्चन था। यहाँ पर आपको मिडल टर्म स्प्लिट करनी पड़ेगी इसकी। इसकी जब आप मिडल टर्म स्प्लिट करेंगे तो फिर ये आ जाएगा आपका three under root two x minus under root two x minus six is equal to में जीरो। अब इन दोनों में से कॉमन आ जाएगा हमारा एक्स, ये हो जाएगा हमारा x plus three under root two minus में इन दोनों में से हम कॉमन ले लेते हैं माइनस का अंडर रूट टू, ये आ जाएगा हमारा x plus three under root two is equal to में जीरो। एक ब्रैकेट में आ जाएगा आपका x minus under root two और एक ब्रैकेट में आ जाएगा आपका x plus three under root two is equal to में जीरो। अब यहाँ पर से आपकी एक्स की वैल्यू आ जाएगी अंडर रूट टू और यहाँ पर से आपकी एक्स की वैल्यू आ जाएगी माइनस का थ्री अंडर रूट टू। तो फिर ये दोनों ही आंसर आपके करेक्ट रहेंगे। जिन जिन बच्चों का ये आंसर सही है वो आप कॉपी में एक कॉलम बना ले और वहां पर 1 2 3 ऐसे करते करते जोन जोन से आपके आंसर सही है वहां पर टिक करते चलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के सामने। क्वेश्चन नंबर 2 है आप सभी के सामने। ए पार्ट है, which term of the AP minus eleven by two minus three minus one by two and so on. बताना है हमें इस एपी की कौन सी टर्म फोर्टी नाइन बाय टू होगी। चलिए इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लेते हैं। ये आपका सेकंड क्वेश्चन का ए पार्ट है और यहाँ पर आपको ये एपी गिवन है और ये वाली टर्म बतानी है आपकी कौन सी होगी। तो फिर आपको यहाँ पर ए एन बताना है कि ए एन में जो आपकी एन की वैल्यू होगी वो क्या होगी। यहाँ पर आपको एन की वैल्यू बतानी है। तो फिर यहाँ पर आपको फर्स्ट टर्म पता है माइनस इलेवन बाई टू। यहाँ पर आपको कॉमन डिफरेंस नहीं पता, कॉमन डिफरेंस कैसे निकालेंगे, A two minus A one, A two की वैल्यू है यहाँ पर माइनस का थ्री, माइनस में ए वन है हमारा माइनस का इलेवन बाई टू।
और यहाँ पर से ये आ जाएगा आपका माइनस का थ्री प्लस में इलेवन बाय टू, यानी कि थ्री टू या सिक्स, और ये हो जाएगा आपका फाइव बाय टू। ये आ गया आपका five by two. A N का हमारा फॉर्मूला होता है A plus N minus one multiply by D. यहाँ पर से ए एन की वैल्यू हमारी forty nine by two is equal to में ए की वैल्यू हमारी minus eleven by two plus में एन माइनस वन मल्टीप्लाई में डी, डी की वैल्यू आपकी फाइव बाई टू। यहाँ तक आप सभी को समझ में आ गया होगा। अब इसको इधर ले जाते हैं, forty nine by two plus में eleven by two is equal to में N minus one multiply by five by two. इन दोनों को प्लस करेंगे क्योंकि हमारा बेस सेम है, यह आ जाएगा हमारा sixty by two is equal to में five by two multiply by N minus one. Two से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, फाइव से ये ट्वेल्व बार में, यह आ जाएगा आपका ट्वेल्व इज इक्वल टू में एन माइनस वन, एन की वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व प्लस वन यानी कि थर्टींथ टर्म, ये आपकी थर्टींथ टर्म होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, इसी का बी पार्ट है, इसी में आपका बी पार्ट है, find A and B so that the numbers A seven B twenty three are in AP. ये जब एपी में है तो फिर यहाँ पर आपको ए और बी की वैल्यू बतानी है। चलिए इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लेते हैं। ये जब आपका एपी में है तो फिर इसको आप ए कहेंगे और इसको ए प्लस डी और इसको ए प्लस टू डी, और ये हो जाएगा आपका ए प्लस थ्री डी। ये आपकी एपी की जनरल फॉर्म होती है ऐसे करके। अब यहाँ पर आपको ए प्लस डी दे रखा है सेवन के बराबर, ए प्लस डी दे रखा है हमें सेवन के बराबर, और यहाँ पर हमें ए प्लस थ्री डी दे रखा है ट्वेंटी थ्री के बराबर। यहाँ तक सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा। अब आगे हम क्या करते हैं, इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं। A plus three D is equal to twenty three और A plus D is equal to में सेवन। यहाँ पर हम क्या करते हैं, इन दोनों इक्वेशन को लेस कर लेते हैं। ये कट जाएगा आपका, ये आ जाएगा आपका two D is equal to में, इन दोनों को माइनस करेंगे ये आ जाएगा आपका सिक्सटीन, डी की वैल्यू आ जाएगी आपकी एट। यहाँ पर से आपकी डी की वैल्यू आ जाएगी एट। पेन खत्म हो गया था बीच में, कोई बात नहीं। डी की वैल्यू आ गई एट। अब इसको हम फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर देते हैं। A plus three D is equal to में twenty three, A plus three multiply eight is equal to में ट्वेंटी थ्री। यहाँ पर से A plus twenty four is equal to में ट्वेंटी थ्री, यानी कि ए की वैल्यू आ गई हमारी माइनस का वन। ए की वैल्यू आपको पता लग गई, डी की वैल्यू पता लग गई। तो फिर यहाँ पर से क्या हम ये पता नहीं कर सकते कि, कि हमारा ए और बी की वैल्यू क्या होगी।
चलिए इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर आपको ए किसके इक्वल है, ए के, ए है हमारा ए के इक्वल, और अभी हमने ए की वैल्यू निकाली है माइनस का वन, तो फिर ए की वैल्यू आ गई आपकी माइनस का वन, और यहाँ पर जो आपकी बी की वैल्यू होगी वो होगी ए प्लस टू डी, इसको यहाँ कर लेते हैं, ए प्लस टू डी किसके इक्वल होगा, बी के, तो फिर ए की वैल्यू आई है हमारी माइनस का one plus two multiply D की वैल्यू हमारी एट इज इक्वल टू में बी, यहाँ पर से माइनस का वन प्लस में सिक्सटीन इज इक्वल टू में बी, यानी कि बी की वैल्यू आ गई हमारी फिफ्टीन, ए की वैल्यू आ गई आपकी यहाँ पर से माइनस वन और बी की वैल्यू आ गई हमारी फिफ्टीन। ये दोनों ही आंसर करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थ्री आप सही के सामने, A solid piece of metal in the form of a cuboid of dimensions 11 centimeter, 7 centimeter and 7 centimeter is melted to form n numbers of solid spheres of radii 7 by 2 centimeter each. Find the value of n. यहाँ पर आपको n की वैल्यू फाइंड करनी है। इस क्वेश्चन में ये बोला गया कि आपको एक क्यूबॉइड दे रखा है जिसकी डायमेंशंस ये हैं और इसको मेल्ट करके बनाया जाता है स्पेयर जो होता है ओवल शेप का। ये आपको थ्री डी इमेज है, ये आपकी चारों तरफ से आपको ये स्पेयर दिखेगा और यहाँ पर आपको इस रेडियस, इसकी रेडियस दे रखी है सेवन बाय टू सेंटीमीटर। तो फिर आपको यहाँ पर बताना है कि कितने नंबर ऑफ स्पेयर्स यहाँ पे बनेंगे इस क्यूबॉइड से। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर ये आपका क्यूबॉइड था, यहाँ पर आपको ये क्यूबॉइड की डायमेंशन है और ये स्पेयर की रेडियस है। यहाँ पर एन नंबर ऑफ स्पेयर्स यहाँ पे बन रहे हैं, यहाँ पर एन नंबर ऑफ स्पेयर्स बन रहे हैं। तो फिर इसका जो वॉल्यूम होगा उसको हम एन से मल्टीप्लाई कर देंगे इज इक्वल टू इसका volume, volume of cuboid. Volume of cuboid होता है हमारा एल बी एच और वॉल्यूम ऑफ स्पेयर होता है हमारा four by three pi R cube multiply N. यहाँ पर आपको एन की वैल्यू बतानी है। तो ये क्वेश्चन था आप सभी का। लेंथ है आप सभी की इलेवन, ब्रेथ है आपकी सेवन, हाइट है सेवन, फोर बाय थ्री पाई की value twenty two by seven multiply radius है आपकी सेवन बाय टू, मतलब इसका क्यूब, मतलब इसको तीन बार हम लिख सकते हैं, और यहाँ पर मल्टीप्लाई बाय एन। अब यहाँ पर से सेवन से सेवन कट जाएगा, यहाँ पर से टू से फोर, टू बार में, टू से टू, और ये टू से इलेवन बार में, और ये हो जाएगा आपका यहाँ पर बच गया थ्री और ऊपर बच गया आपका forty nine multiply eleven divide by three, ये आपका अभी यहाँ पर बच गया।
is equal to में फोर्टी नाइन मल्टीप्लाई में इलेवन। अब फोर्टी नाइन से फोर्टी नाइन कट गया, इलेवन से इलेवन कट गया, थ्री इधर जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा, एन की वैल्यू आ जाएगी आपकी थ्री। तो फिर थ्री नंबर ऑफ स्पेयर यहाँ पे बनेंगे, तीन स्पेयर्स यहाँ पे बनेंगे। तो फिर इसका आंसर हो गया आपका थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में आप सभी को दो क्वेश्चन में से एक अटेम्प्ट करना था, एक क्वेश्चन नीचे वाला है और एक क्वेश्चन ऊपर वाला। तो ऊपर वाले का मैं आपको आंसर बता देता हूँ। यहाँ पर आपका 90 डिग्री का एंगल बनेगा 90, और ये वाला एंगल आ जाएगा आपका 60 और 90 हो जाएगा आपका 150, और ये वाला एंगल आ जाएगा आपका 30 डिग्री। और यहाँ पर आपको एंगल सी बताना था, एंगल सी निकलेगा आपका 30, और ये वाला आपको 90 डिग्री पता ही है किस प्रॉपर्टी से, ये वाली आपकी प्रॉपर्टी होती है रेडियस जब भी टेंजेंट पर आती है तो फिर ये 90 डिग्री का एंगल बनाती है। ये आपका 90 डिग्री हो गया, ये आपका 30, 90, 30, 120, तो फिर 180 में से जब 120 माइनस करेंगे ये आ जाएगा आपका 60 डिग्री, ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। इसी का बी पार्ट है, इसमें आपको एंगल बी ए वाई बताना था, बी ए वाई यानी कि आपको ये वाला एंगल बताना था और आपको ए ओ बी बताना था, ये वाला एंगल ए ओ बी। तो फिर आपका बी ए वाई कैसे निकलेगा, आपको पता है कि ये दोनों हमारी रेडियस है। मैं आपको इसको सॉल्व करके बताता हूँ कॉपी में। ये हमारा हो गया ये सर्कल, यह हो गया हमारा सेंटर, इसको लिख दिया मैंने ओ, और ये दोनों हमारी हो गई रेडियस, ये दोनों आपकी रेडियस है, ये दोनों हमारी रेडियस है। तो फिर ये दोनों साइड्स भी इक्वल होंगी, ये दोनों जब साइड्स इक्वल होंगी तो फिर ये दोनों एंगल भी इक्वल होंगे। ये अगर 40 डिग्री है तो फिर ये भी आपका 40 डिग्री हो गया। अब यहाँ पर से देखिए ये आपका 40 डिग्री है तो फिर ये भी आपका 40 डिग्री हो गया, ये 40 डिग्री हो गया। ये पूरा का पूरा एंगल कितने का होता है, अभी मैंने आपको ऊपर बताया कि ये वाला पूरा का पूरा एंगल होता है हमारा 90 डिग्री का, ये 40 तो फिर ये 50, तो फिर आपका एंगल बी ए वाई आ गया आपका 50 डिग्री, और एंगल ए ओ बी ये 40 ये 40। यहाँ पर मैं आपको एक एक है एंगल आपका 40 डिग्री, एक है 40, और यहाँ पर आपको एंगल ए ओ बी फाइंड करना है। ए ओ बी ये 180 का इक्वल होगा, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका ट्रायंगल बन रहा है, ए ओ बी आपका एक ट्रायंगल बन रहा है जिसमें एक एंगल है आपका 40 डिग्री, दूसरा है 40 और तीसरा है आपका एंगल ए ओ बी। 40 40 हो गया हमारा 80, प्लस में angle A O B is equal to में 180 डिग्री। यहाँ पर से एंगल ए ओ बी की वैल्यू आ जाएगी हमारी 100 डिग्री। तो फिर आपका एंगल बी ए वाई का आंसर हो गया 50 डिग्री और इसका आंसर हो गया आपका 100 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ।
If mode of the frequency distribution is 55, find the value of x। यहाँ पर आपको x की वैल्यू फाइंड करनी है। क्लास दे रखी है आपको यहाँ पर 0 to 15, 15 to 30, 30 to 45, 45 to 60, 60 to 75, 75 to 90। यहाँ पर आपको फ्रीक्वेंसी दे रखी है 10, 7, x, 15 और 10 और यहाँ पे 12। यहाँ पर आपको x की वैल्यू बतानी है। यहाँ पर से अगर मैं आपको पूछूं कि यहाँ पर आपका ये जो मॉडल क्लास होगा, मॉडल क्लास वो आपका क्या होगा, आप बोलेंगे कि ये होगा हमारा 45 टू 60, क्योंकि ये 55 कहाँ पे लाई करेगा, इन दोनों के बीच में लाई करेगा। ये हो गया हमारा मॉडल क्लास, ये हो गया हमारा F1, इसके ऊपर वाला होता है हमारा F0, इसके आगे वाला होता है हमारा F2। और यहाँ पर आपकी लोअर लिमिट हो गई 45 की और हाइट हो गई आपकी 15, क्योंकि इन दोनों का गैप कितना है 15 का। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं और यहाँ पर से आपकी एक्स के लिए आ जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पूरा पूरा गिवन उतार लिया है और यहाँ पर आपका मोड का फॉर्मूला होता है लोअर लिमिट प्लस में एफ वन माइनस में F zero divided by two F one minus में एफ जीरो माइनस में F two multiply by height. यहाँ पर आपको मोड दे रखा था 55 का और यहाँ पर आपकी लोअर लिमिट है 45 प्लस में एफ वन यानी कि 15 माइनस एफ जीरो यानी कि x divided by two F one यानी कि टू मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन यानी कि ये हो गया आपका 30 माइनस में एफ जीरो यानी कि एक्स माइनस में एफ टू यानी कि 10। यहाँ पर आपको मैंने गिवन लिख रखा है, अगर आपको ये ना पता लग रहा हो कि मैंने कहाँ से किया तो फिर अभी अभी मैंने आपको बताया था कि मॉडल क्लास क्या कौन सी आई थी आपकी 45 टू 60 वाली, और उसी में से आपका ये हो गया आपका एफ वन वाला जो इसके साथ वाली फ्रीक्वेंसी थी, और एक ऊपर वाला एफ जीरो और उसके नीचे वाला एफ टू। तो फिर यहाँ पर आपकी हाइट कितनी हो गई, हाइट आपको पता लग गई 15 की है। अब यहाँ पर से इसको सॉल्व कर लेते हैं। 45 को अगर मैं इधर ले आऊँगा ये हो जाएगा हमारा 55 माइनस पैंतालीस इज इक्वल टू में 15 माइनस का x divided by 30 minus 10 20 minus x is equal to में 15, ये आ जाएगा हमारा 10 और 15 को इधर ले आते हैं, ये हो जाएगा हमारा डिवाइड में इज इक्वल टू में 15 माइनस का x divided by 20 minus का एक्स। यहाँ तक सभी बच्चों को समझ में आ गया। अब यहाँ पर से क्या करते हैं, इसको इससे डिवाइड कर देते हैं, ये आ जाएगा हमारा 2, ये आ जाएगा हमारा 3, इसकी इससे मल्टीप्लाई होगी, ये हो जाएगा हमारा 2 मल्टीप्लाई 20 माइनस का एक्स इज इक्वल टू में 3 मल्टीप्लाई 15 माइनस का एक्स। ठीक है, अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं 40 माइनस का two x is equal to में फिफ्टीन सॉरी फोर्टी फाइव माइनस का थ्री एक्स।
इसको इधर ले आते हैं, ये आ जाएगा हमारा फोर्टी फाइव माइनस का फोर्टी और टू एक्स माइनस का टू एक्स है, इसको अगर इधर ले आते हैं ये आ जाएगा हमारा प्लस का थ्री एक्स। तो फिर यहाँ पर से हमारी वैल्यू आ जाएगी एक्स इज इक्वल टू में फाइव। ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आप सभी के सामने। यहाँ पर आपको सम फाइंड करना है ट्वेंटी टर्म्स का, जिसमें आपको एंथ टर्म का, एंथ टर्म की यहाँ पर आपको वैल्यू दे रखी है A N is equal to में फाइव माइनस टू एन। तो फिर यहाँ पर आपको सम फाइंड करना है ट्वेंटी टर्म्स का। यहाँ पर आपको सम फाइंड करना था ट्वेंटी टर्म्स का और यहाँ पर आपको ए एन गिवन है फाइव माइनस का टू एन। ए वन निकालेंगे तो सबसे पहले फाइव माइनस का टू मल्टीप्लाई वन आ जाएगा, यानी कि फाइव माइनस का टू, यानी कि ये आ गया आपका थ्री। और यहाँ पर से ए टू आएगा आपका फाइव माइनस का टू मल्टीप्लाई टू, यानी कि फाइव माइनस का फोर, यानी कि वन। अब यहाँ पर से ए वन आ गया आपका थ्री, ए टू आ गया आपका वन, तो फिर आपकी ए पी बन जाएगी थ्री वन, और ऐसे ही आपकी ए पी कंटिन्यू रहेगी। यहाँ पर से मैं आपको बोलूँ कि डी की वैल्यू क्या होगी, यानी कि कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस होगा हमारा A two minus A one, यानी कि वन माइनस थ्री, यानी कि माइनस का टू। कॉमन डिफरेंस आपको पता लग गया, ए की वैल्यू पता लग गई, ए की वैल्यू है हमारी थ्री, ये दोनों आपको पता लग गए। तो फिर आप एस ट्वेंटी आसानी से निकाल सकते हैं। ट्वेंटी बाई टू ब्रैकेट में टू ए, यानी कि ए की वैल्यू है हमारी थ्री प्लस में एन माइनस वन, यानी कि नाइनटीन मल्टीप्लाई डी, डी की वैल्यू है आपकी माइनस का टू, ये आ जाएगा आपका टेन ब्रैकेट में थ्री टू जा सिक्स माइनस में थर्टी एट, टेन मल्टीप्लाई माइनस का थर्टी टू, यानी कि माइनस का थ्री टू जीरो, ये आपका इसका आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ। और सेवेंथ क्वेश्चन में आप सभी को ड्रॉ कंस्ट्रक्शन का ही आपका क्वेश्चन रहेगा। सेक्शन बी स्टार्ट हो गया यहाँ से। Draw two concentric circles of radii two centimetre and five centimetre from a point on outer circle. आप यहाँ पर से ध्यान से पढ़िएगा। From a point on the outer circle construct a pair of tangents to the inner circle. आपको कंस्ट्रक्ट करना है यहाँ पर दो पेयर टेंजेंट जो इनर सर्कल पर होने चाहिए। चलिए इस क्वेश्चन को मैं आपको बताया तो कैसे आपको सॉल्व करना है। ये आपका सेवंथ क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको यहाँ पर टू सेंटीमीटर का सर्कल बना लेना है। एक आपको सेंटर लेना है ओ, यहाँ पर आपको टू सेंटीमीटर का सर्कल बना लेना है। अब यहाँ पर से आपको थ्री सेंटीमीटर और नापना है, थ्री सेंटीमीटर, और यहाँ पर आपको ये एक और सर्कल बना लेना है इसको।
ये हो गए आपके कंसेंट्रिक सर्कल्स। आप कंपास का यूज़ करेंगे तो फिर बहुत बेहतरीन बनेगा ये। फिर यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको पॉइंट लेना है आउटर सर्कल पर और यहाँ पर इसका नाम दे देता हूँ मैं पी, और यहाँ पर आपको कंस्ट्रक्ट करना है इस छोटे वाले सर्कल पर दो टेंजेंट्स। इस वाली लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करना है अब आपको, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर एक इस पॉइंट से करेंगे आप ऐसे, और फिर एक इस पॉइंट से, और फिर ये आपकी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगी, ये होगी आपकी 90 डिग्री की। अब यहाँ पर से बीच में आप पॉइंट रखेंगे, इसका नाम दे देंगे एम, और यहाँ पर से ऐसे करके सर्कल कंस्ट्रक्ट हो जाएगा जो इस वाले पॉइंट को टच करेगा। फिर ये और ये दोनों पॉइंट, इन दोनों को आप मैच कर देंगे इन दोनों से, ये दोनों हो गई आपकी टेंजेंट। ये आपका इसका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number eighth. Question number eighth में आप सभी को करना क्या है, यहाँ पर आपको ए बी एक टावर दे रखा है, ए बी ये आपका टावर है जो हाइट है, जिसकी हाइट है 50 मीटर की। A man standing on its top, एक मैन है जो इसके टॉप पर खड़ा हुआ है। Observes two cars on the opposite sides of the tower, दो कार को वो ऑब्जर्व करता है, कार सी पॉइंट पे है और डी पॉइंट पे है। The angles of depression 30 degree and 45 degree respectively, find the distance between two cars. आपको डिस्टेंस फाइंड करना है इन दोनों कार्स का। तो फिर आपका डिस्टेंस क्या होगा, सी डी होगा। और सी डी को आप कैसे लिख सकते हैं, मैं आपको इसको करके बताता हूँ कि कैसा आपकी ये वाला क्वेश्चन सॉल्व होगा। आपकी ये फिगर बनेगी और यहाँ पर आपको सी डी डिस्टेंस फाइंड करना है, ये वाला डिस्टेंस दोनों कार का। तो फिर ये आपका कैसे निकलेगा, सी बी प्लस बी डी से। तो फिर अभी आपको सी बी और बी डी आपको पता नहीं है, तो फिर आप कैसे निकालेंगे इसको मैं आपको बता देता हूँ। आप इस वाले ट्रायंगल में पहली बात तो ये 30 डिग्री है तो फिर ये भी 30 डिग्री हो जाएगा एंगल ऑफ एलिवेशन, ये 45 है तो फिर ये भी आपका 45 हो जाएगा। अब यहाँ पर से आपको करना क्या है, ट्रायंगल का यूज करना है। In triangle A B C and in triangle A B D. अब यहाँ पर से टेन थर्टी का यूज होगा, टेन थर्टी। जब आप यहाँ पर टेन थर्टी का यूज करेंगे तो फिर यहाँ पर से ये हो जाएगा आपका A B by B C, और यहाँ पर आप टेन फोर्टी फाइव का यूज करेंगे, ये हो जाएगा आपका A B by B D. अब आपको ए बी की लेंथ तो पता ही है 50 मीटर, और बी सी की लेंथ आपको पता नहीं है, ये आपको निकालनी है।
Tan forty five, A B की लेंथ आपको पता है फिफ्टी मीटर और बी डी की आपको निकालनी है, तो आप इसको निकाल सकते हैं आसानी से। टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है one by root three is equal to में फिफ्टी बाय बी सी। यहाँ पर से आपकी बी सी की वैल्यू आ जाएगी fifty under root three metre और यहाँ पर से टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है वन और फिफ्टी बाय बी डी, यानी कि आपकी बी डी की वैल्यू कितनी आ गई फिफ्टी मीटर। अब इन दोनों को आप ऐड कर देंगे तो फिर आपको क्या मिल जाएगा, C D fifty under root three plus fifty. इन दोनों को ऐड कर देते हैं, इन दोनों में से कॉमन लेते हैं हम फिफ्टी, ये आ जाएगा हमारा रूट थ्री प्लस वन। कुछ बच्चों ने यहीं तक करके छोड़ दिया होगा तो फिर उनको भी नंबर मिल जाएंगे, पर मेरा सजेशन है आप पेपर में पॉइंट की वैल्यू जरूर पुट करना है। यहाँ पर one point seven three two plus one, ये आ जाएगा आपका fifty multiply two point seven three two और इसको मल्टीप्लाई करने के बाद आपका आएगा one thirty six point six zero metre. ये आपका करेक्ट आंसर होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। नाइन्थ है आपको यहाँ पर मीन दे रखा था ट्वेंटी फाइव का और यहाँ पर आपको एफ की वैल्यू फाइंड करनी है। क्लास दे रखी है आपको यहाँ पर zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty और थर्टी टू फोर्टी और ऐसी ही आपकी फोर्टी टू फिफ्टी। और यहाँ पर आपको फ्रीक्वेंसी दे रखी है फाइव, एटीन और फिफ्टीन और एफ और यहाँ पर सिक्स। यहाँ पर आपको सबसे पहले एक्स फाइंड करना पड़ेगा, फिर उसके बाद एफ एक्स, फिर एफ एक्स का सम फाइंड करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको मीन दे रखा था ट्वेंटी फाइव का और यहाँ पर आपको क्लास दे रखी है ये फ्रीक्वेंसी और यहाँ पर सबसे पहले मैं एक्स फाइंड कर लेता हूँ। ये आ जाएगा आपका टेन और जीरो हो जाएगा आपका टेन और टेन बाय टू फाइव, ये हो जाएगा आपका थर्टी, थर्टी बाय टू फिफ्टीन और ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव और थर्टी फाइव और फोर्टी फाइव। और यहाँ पर से आप एफ एक्स निकाल लेंगे, एफ एक्स हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा आपका वन एटी और यहाँ पर से नाइन्टी, ये आ जाएगा आपका टू सेवेंटी, टू सेवेंटी और ट्वेंटी फाइव और फिफ्टीन हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई फिफ्टीन, ये हो गया आपका टू फिफ्टी और वन ट्वेंटी फाइव यानी कि five seven three, three seventy five. और यहाँ पर से ये हो गया आपका थर्टी फाइव एफ और ये हो जाएगा आपका टू सेवन जीरो। अब इन सबको ऐड कर देते हैं, ये आ जाएगा आपका थर्टी फाइव एफ प्लस में टू सेवेंटी और टू सेवेंटी ये हो जाएगा आपका फाइव फोर्टी और ट्वेंटी फाइव और थ्री सेवेंटी फाइव ये हो जाएगा आपका फोर हंड्रेड यानी कि नाइन फोर्टी।
अब इन सबको ऐड कर लेते हैं, ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और एटीन हो जाएगा आपका ट्वेंटी वन और एटीन नाइन और ये थर्टी नाइन, और थर्टी नाइन और फाइव हो जाएगा आपका फोर्टी फोर प्लस एफ। अब यहाँ पर से हमें मीन दे रखा था ट्वेंटी फाइव और मीन का फॉर्मूला होता है सिग्मा एफ एक्स, यानी कि thirty five F by plus nine forty upon forty four plus F. अब इसकी यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये आ जाएगा हमारा फोर्टी फोर प्लस में F multiply by twenty five is equal to में थर्टी फाइव एफ प्लस में नाइन फोर्टी। ट्वेंटी फाइव की इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा हमारा इलेवन हंड्रेड प्लस में twenty five F is equal to में थर्टी फाइव एफ प्लस में नाइन फोर्टी। यहाँ तक सबको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर इसको मैं माइनस कर देता हूँ, ये आ जाएगा हमारा ten F is equal to में नाइन फोर्टी को इधर लिया है, ये हो गया हमारा इलेवन हंड्रेड माइनस में नाइन फोर्टी, यानी कि सिक्सटी और hundred, one sixty is equal to में टेन एफ, यानी कि एफ की वैल्यू आ गई आपकी वन सिक्सटी बाय टेन, यानी कि एफ की वैल्यू आ गई आपकी सिक्सटीन। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का बी। इसमें आपको मीन फाइंड करना था एज्यूम मीन मेथड से, zero to five, five to ten, five ten to fifteen और फिफ्टीन टू ट्वेंटी और twenty to twenty five, eight seven ten thirteen twelve. तो ये ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप ये अपने आप से कर सकते हैं। वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, आपको जिस स्टेप में समझ में ना आए तो फिर आप कमेंट में ज़रूर से पूछ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर से दूंगा। टेंथ क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। बाकी इसमें आपको मीडियन फाइंड करना था। ये फिफ्टी स्टूडेंट्स हैं क्लास टेंथ के, और यहाँ पर आपको हाइट दे रखी है इन सेंटीमीटर one thirty to one thirty five. बाकी मैं इसका आपको आंसर बता देता हूँ, ये बी वाले का, इसका आपका आंसर आएगा, नोट कर लिए, ये आएगा आपका थर्टीन पॉइंट नाइन, ये आपका इसका आंसर आएगा। वन थर्टी टू वन थर्टी फाइव, इन सब में आपको मीडियन फाइंड करना है। टेंथ क्वेश्चन है ये आपका। यहाँ पर आपको हाइट दे रखी थी स्टूडेंट्स, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दे रखे थे, यहाँ पर आपको मीडियन फाइंड करना था। तो फिर मीडियन आपको कैसे निकलेगा, यहाँ पर आपको सबसे पहले सी एफ निकालना पड़ेगा। सी एफ निकलता है आपका फोर और इसमें नीचे वाला ऐड होता रहता है, ये हो जाएगा आपका फिफ्टीन, ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन, ये हो जाएगा आपका थर्टी फोर, ये हो जाएगा आपका फोर्टी फोर और ये हो जाएगा आपका फिफ्टी। तो फिर आपकी यहाँ पर से एन की वैल्यू आ गई यहाँ पर फिफ्टी, एन बाई टू की वैल्यू आएगी आपकी यहाँ पर से ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव आएगी। तो फिर ये आपका इस मीडियन क्लास में यहाँ पर लाई करेगा, यानी कि यहाँ पर से आपकी लोअर लिमिट हो जाएगी वन फोर्टी और एक ऊपर वाला होता है आपका सी एफ, और ये हो गया आपकी फ्रीक्वेंसी। सी एफ की वैल्यू हो गई हमारी 15 और फ्रीक्वेंसी हो गई हमारी 12 की, और हाइट हो गई हमारी 5 की। यहाँ पर से आप मीडियन फाइंड कर सकते हैं। मीडियन का आपका फॉर्मूला होता है L plus N by two bracket N by two minus में C F divided by F multiply में हाइट। तो फिर यहाँ पर आपको मीडियन फाइंड करना है। एल यानी कि लोअर लिमिट 140 प्लस में N by two, N by two हमने यहाँ पर निकाल लिया 25, माइनस में सी एफ यानी कि सी एफ है आपका यहाँ पर 15 का, डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसी है आपकी 12 की, मल्टीप्लाई बाय हाइट यानी कि 5। 140 प्लस में ये आ जाएगा आपका ten by twelve multiply by five यानी कि फिफ्टी बाय ट्वेल्व। जब आप इसको डिवाइड करेंगे ये आ जाएगा आपका 4.16। इन दोनों को ऐड करते हैं ये आ जाएगा आपका 144.16। ये आपका फाइनली आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 11, और यहाँ से ये आपका सेक्शन सी स्टार्ट होगा। यहाँ से आपका सेक्शन सी स्टार्ट होता है। इलेवेंथ क्वेश्चन है आप सभी को यहाँ पर पी क्यू, यहाँ पर आपको एक कॉर्ड दे रखी है जिसकी लेंथ है 8 सेंटीमीटर, पी क्यू ये 8 सेंटीमीटर की है। यहाँ पर ये आपकी बाइसेक्टर हो जाएगी इसकी, तो फिर ये हो जाएगा आपका 4 सेंटीमीटर, यानी कि पी आर हो गया आपका 4 सेंटीमीटर और क्यू आर हो गया आपका 4 सेंटीमीटर। रेडियस है आपकी 5 सेंटीमीटर की, यानी कि पी ओ आपको दे रखी है 5 सेंटीमीटर, और यहाँ पर आपको फाइंड करना है टीपी की लेंथ, टीपी की। और यहाँ पर जो आपकी पी और क्यू है टेंजेंट्स है, ये आपकी टी पर मीट हो रही है, यानी कि टी पर ये एक दूसरे को मीट कर रही है। और यहाँ पर से आपको टीपी की लेंथ फाइंड करनी है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। ये थोड़ा चैलेंजिंग क्वेश्चन है, आपको इसकी थिंकिंग और अप्रोच पता होनी चाहिए कि आपको इसको कैसे सॉल्व करना है, वरना आप इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। बेसिकली ये आर डी, आर डी शर्मा का क्वेश्चन है। ये आपका इलेवेंथ क्वेश्चन है और यहाँ पर आपको पी क्यू की ये जो आपकी कॉर्ड है पी क्यू, ये आपको 8 सेंटीमीटर की दे रखी थी। तो फिर जो यहाँ पर से आपका पी आर हो जाएगा, पी आर ये हो जाएगा यहाँ पर से 4 सेंटीमीटर, इसका आधा, और यहाँ पर से आपका पी ओ यानी कि रेडियस ये आपको दे रखा था, ये है आपका 5 सेंटीमीटर। अब आपको यहाँ पर टीपी की लेंथ फाइंड करनी थी, यानी कि यहाँ पर आपको टेंजेंट की लेंथ आपको यहाँ पर से फाइंड करनी है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, थोड़ा सा ये डिफिकल्ट रहेगा। यहाँ पर आपका 90 डिग्री का एंगल बनेगा और यहाँ पर भी आपका 90 डिग्री का। अब यहाँ पर ट्रायंगल पी ओ आर में In triangle P O R, यहाँ पर जो आपकी पी ओ साइड होगी ये आपकी हाइपोटेन्यूज होगी, तो फिर हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इज इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस में बेस का स्क्वायर। यहाँ पर आपकी ओ पी की लेंथ कितनी है, फाइव सेंटीमीटर, यानी कि फाइव का स्क्वायर। यहाँ पर आपकी पी आर की लेंथ है आपकी फोर सेंटीमीटर और यहाँ पर आपको आर ओ की लेंथ चाहिए, इसकी लेंथ यहाँ पर मैं निकाल रहा हूँ। तो फिर ये हो जाएगा आपकी ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा आपका, यहाँ पर आपका प्लस का साइन है, यहाँ पर ये आके माइनस का हो जाएगा, माइनस का सिक्सटीन इज इक्वल टू में आर ओ का स्क्वायर। आर ओ की वैल्यू क्या आ जाएगी, आर ओ के स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी हमारे यहाँ पर से नाइन, तो फिर आर ओ की लेंथ आ जाएगी हमारी थ्री सेंटीमीटर। अब आपको ये भी पता लग गया कि ये हो गई आपकी थ्री सेंटीमीटर सेंटर तक। अब आपको यहाँ पर से फाइंड करना पड़ेगा। अब मैं ट्रायंगल लेता हूँ यहाँ पर से P R T, in triangle P R T, इस ट्रायंगल में देखते हैं। यहाँ पर जो आपका टी पी होगी ये होगी आपकी हाइपोटेन्यूज, पी टी का स्क्वायर इज इक्वल टू में टी आर का स्क्वायर प्लस में पी आर का स्क्वायर। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। पी टी का स्क्वायर आपको यहाँ पर पता नहीं है, यहाँ पर आपको टी आर का भी स्क्वायर नहीं पता, और यहाँ पर आपको पी आर की वैल्यू यहाँ पर आपको पता है। पी आर की यहाँ पर वैल्यू है आपकी, पी आर की यहाँ पर आपको आपको वैल्यू दे रखी है फोर, तो फिर पी टी का स्क्वायर इज इक्वल टू में टी आर का स्क्वायर प्लस में फोर का स्क्वायर होता है आपका सिक्सटीन। इसको मान लेंगे आप इक्वेशन फर्स्ट। अब यहाँ पर से सेकंड कंडीशन में आपको ट्रायंगल लेना है। आपको पता है यहाँ पर नाइन्टी डिग्री का एंगल होता है। अब हम ये वाला ट्रायंगल लेंगे P T O, in triangle P T O, ये आपका ओ है। इसमें जो आपका ओ टी का स्क्वायर होगा वो आपका टी पी के स्क्वायर प्लस में ओ पी का स्क्वायर के बराबर होगा। और जब आप यहाँ पर टी ओ को ध्यान से देखेंगे तो फिर ये है आपका T R plus O R, O T है आपका T R plus O R, इसका whole square is equal to में टी पी का स्क्वायर प्लस में ओ पी का स्क्वायर। अब यहाँ पर आपको ओ पी की वैल्यू पता है, ये है आपकी रेडियस यानी कि फाइव का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर होता है आपका ट्वेंटी फाइव प्लस में आपने अभी यहाँ पर टीपी की स्क्वायर की वैल्यू निकाली थी, टीपी का स्क्वायर, ये आपका टीआर का स्क्वायर, इसको मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे, प्लस में टीआर का स्क्वायर प्लस में सिक्सटीन, ये हमारी टीपी के स्क्वायर की वैल्यू थी, इज इक्वल टू में इसका होल स्क्वायर करते हैं, ये आ जाएगा हमारा टीआर का स्क्वायर प्लस में ओ आर का स्क्वायर प्लस में two into O R, O R की वैल्यू है हमारी थ्री सेंटीमीटर, यानी कि three multiply by T R. अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, टी आर का स्क्वायर इस टी आर के स्क्वायर से कट जाएगा, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव और सिक्सटीन हो जाएगा हमारा forty one is equal to में ओ आर का स्क्वायर प्लस में सिक्स टी आर। अब ओ आर की वैल्यू अभी मैंने आपको बताई थी थ्री और थ्री का स्क्वायर होता है हमारा nine plus six T R is equal to में forty one, six T R की यहाँ पर से वैल्यू आ जाएगी आपकी फोर्टी वन माइनस नाइन यानी कि थर्टी टू। तो फिर टी आर की वैल्यू क्या आ गई थर्टी टू बाय सिक्स यानी कि सिक्सटीन बाय थ्री, ये आपकी टी आर की वैल्यू आ गई। अब आपको यहाँ पर मैंने बताया था कि ये फर्स्ट इक्वेशन आपकी बनी थी, पी टी का स्क्वायर इज इक्वल टू में टी आर का स्क्वायर, पी टी का स्क्वायर इज इक्वल टू में टी आर का स्क्वायर प्लस में सिक्सटीन, यानी कि पी टी का स्क्वायर इज इक्वल टू में टी आर का स्क्वायर, यानी कि ये इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर होगा हमारा दो सौ छप्पन प्लस में नाइन प्लस में सिक्सटीन, यानी कि पी टी के स्क्वायर की यहाँ पर से वैल्यू आ गई हमारी वन फोर्टी फोर, और वन फोर्टी फोर जब हम इसमें प्लस करेंगे ये आ जाएगा हमारा two hundred, sorry four hundred by nine, और यहाँ पर से पी टी की वैल्यू क्या आ जाएगी ट्वेंटी बाय थ्री, यानी कि सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स, और ये आपका सेंटीमीटर में ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ट्वेल्थ क्वेश्चन में आपको फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, दो digit, a two digit number is such that the product of its digit is twenty four. इन दो डिजिट का जो प्रोडक्ट है वो है आपको ट्वेंटी फोर दे रखा है। If eighteen is subtracted from the number, अगर अट्ठारह उस डिजिट में से अगर सब्ट्रैक्ट किया जाता है तो फिर उसकी डिजिट इंटरचेंज हो जाती है their places. Find the number, यहाँ पर आपको नंबर्स फाइंड करना है। यहाँ पर आपके दो डिजिट के नंबर है जिनका प्रोडक्ट है आपका ट्वेंटी फोर, और अगर मैं आपको इसको कहूँ कि आप इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको आप टेन एक्स प्लस वाई लिख सकते हैं क्योंकि ये आपकी यूनिट प्लेस है और ये आपकी टेंस प्लेस है। तो फिर यहाँ पर से आपका एटीन सब्ट्रैक्ट हो रहा है is equal to interchange their places, यानी कि वाई वाला एक्स हो जा रहा है और एक्स वाला वाई, यानी कि टेन वाई प्लस एक्स।
अब एटीन को इधर ले जाते हैं, ये आ जाएगा हमारा प्लस का एटीन, टेन वाई इधर ले जाएंगे, ये हो जाएगा हमारा माइनस का नाइन वाई, और एक्स को इधर ले जाएंगे, ये हो जाएगा हमारा प्लस का नाइन एक्स। नाइन कॉमन लेंगे, ये हो जाएगा हमारा x minus y is equal to में एटीन, इसको डिवाइड करते हैं, ये आ जाएगा हमारा टू, यानी कि एक्स की वैल्यू आ गई टू प्लस वाई, इसको यहाँ पे पुट कर देते हैं, एक्स की वैल्यू आ गई हमारी two plus y is equal to में ट्वेंटी फोर, यानी कि मल्टीप्लाई वाई वाई भी है यहाँ पे, ये आ जाएगा आपका टू वाई प्लस में y square is equal to में ट्वेंटी फोर, यानी कि वाई स्क्वायर प्लस में टू वाई माइनस का twenty four is equal to में जीरो। ये आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। तो फिर आपकी मिडल टर्म हो जाएगी वाई स्क्वायर प्लस में सिक्स वाई माइनस का फोर वाई माइनस में ट्वेंटी फोर is equal to में जीरो, यानी कि इन दोनों में से कॉमन आएगा वाई प्लस सिक्स और इन दोनों में से कॉमन आएगा माइनस का फोर, और ये हो जाएगा हमारा y plus six is equal to में जीरो। वाई माइनस फोर एक ब्रैकेट में, वाई प्लस सिक्स एक ब्रैकेट में इज इक्वल टू में जीरो। वाई की वैल्यू आ गई आपके यहाँ पर से फोर, वाई की वैल्यू आ गई आपकी माइनस का सिक्स, वाई की वैल्यू आपकी प्लस का फोर है, तो फिर यहाँ पर से आपकी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी टू प्लस वाई की वैल्यू आपकी फोर यानी कि सिक्स, एक्स की वैल्यू आ गई आपकी सिक्स और वाई की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फोर, तो फिर हमारे नंबर क्या आते हैं टेन एक्स प्लस वाई, यानी कि टेन मल्टीप्लाई सिक्स प्लस में वाई की वैल्यू है आपकी फोर, यानी कि सिक्सटी प्लस फोर यानी कि सिक्सटी फोर। ये आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्थ का, ये आपका बी पार्ट है। The difference of the squares of two numbers is 180. The square of smaller number is 8 times the greater number. Find the two number. यहाँ पर आपको डिफरेंस दे रखा था दो नंबर्स के स्क्वायर, यानी कि एक ले लिया मैंने एक्स स्क्वायर, एक ले लिया मैंने y square, is equal to में ये हो गया आपका 180 के इक्वल। फिर यहाँ पर आपको दे रखा था कि स्क्वायर ऑफ स्मॉलर नंबर, यहाँ पर आपका स्मॉलर नंबर होगा वाई, क्योंकि ये माइनस हो रहा है एक्स स्क्वायर से, तो फिर ये आपका स्मॉलर नंबर, ये आपका ग्रेटर नंबर। तो फिर square of smaller number is equal to में 8 times the greater number, greater number है हमारा एक्स, तो फिर वाई स्क्वायर की वैल्यू आ गई हमारी यहाँ पर से एट एक्स, तो फिर एक्स स्क्वायर माइनस का एट एक्स माइनस का वन एटी हो जाएगा इज इक्वल टू में जीरो। तो फिर वाई स्क्वायर माइनस का एटीन एक्स प्लस में टेन एक्स माइनस का one eighty is equal to में जीरो। तो फिर यहाँ पर से आपका एक ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स माइनस एटीन और इन दोनों में से कॉमन आ गया हमारा टेन, ये आ गया आपका x minus eighteen is equal to में जीरो। एक ब्रैकेट में आ गया आपका एक्स प्लस टेन, एक ब्रैकेट में आ गया x minus eighteen is equal to में जीरो, यानी कि एक्स की वैल्यू आ गई आपकी माइनस का टेन, एक्स की वैल्यू आ गई आपकी प्लस का एटीन। तो फिर यहाँ पर अगर हम यहाँ पर जो हमारी माइनस वाली वैल्यू होगी ये रिजेक्ट हो जाएगी, क्योंकि अगर हम यहाँ पर माइनस वाली वैल्यू रखते हैं तो फिर ये हो जाएगा हमारा माइनस का 144 और किसी भी नंबर का स्क्वायर नेगेटिव में नहीं होता, तो फिर हमारी यहाँ पर एक्सेप्ट कौन सी होगी, एक्स की पॉजिटिव वाली वैल्यू। तो फिर y square is equal to में एट मल्टीप्लाई एटीन, यानी कि y is y का स्क्वायर इज इक्वल टू में वन फोर्टी फोर, यानी कि y की वैल्यू आ गई हमारी ट्वेल्व सेंटीमीटर, सॉरी ट्वेल्व, खाली ट्वेल्व, ट्वेल्व आ गई। तो फिर यहाँ पर से आपकी x की वैल्यू क्या आएगी, तो फिर यहाँ पर से आपकी x की वैल्यू होगी 18 और y की वैल्यू होगी आपकी 12। ये दोनों आपके इसके आंसर हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अभी आपका यहाँ पर से केस स्टडी स्टार्ट होगा। इसके बस मैं आपको आंसर आंसर बताऊंगा। बहुत सिंपल केस स्टडी थी, मैं आपको अप्रोच बता दूंगा कि आपको इसको कैसे सॉल्व करना था। यहाँ पर आपको केस स्टडी नंबर 13 है। यहाँ पर आपको काइट का फेस्टिवल दे रखा है, fourteen January, celebrated as a international kite day. यहाँ पर आपको बस इससे मतलब होना चाहिए कि आपके पास क्या-क्या डेटा है। ये सब तो फालतू में लिखे होते हैं, बस आपको ये पता होना चाहिए कि आपकी हाइट क्या है और यहाँ पर आपको क्वेश्चन में पूछा क्या है। तो फिर यहाँ पर आपको यहाँ पर दिख रहा होगा एंगल ऑफ एलिवेशन 30 डिग्री का, एंगल ऑफ एलिवेशन 60 डिग्री का। यहाँ पर ये हाइट है आपकी सिक्सटी, 60 मीटर और ये है आपकी 50 मीटर। चलिए क्वेश्चन में देखते हैं क्या फाइंड करना है। तो फिर यहाँ पर आपको फर्स्ट क्वेश्चन में फाइंड करना था कि length of string used take them straight for kite A and B. इसमें आपका यहाँ पर से ए की वैल्यू आ जाएगी 100 मीटर और बी की वैल्यू आ जाएगी आपकी 40 अंडर रूट थ्री, यानी कि 69.28 मीटर। और यहाँ पर आपको डी फाइंड करना था, इसकी वैल्यू आ जाएगी आपकी 121.65 मीटर। केस स्टडी सेकंड है आप सही का। इसमें आप सही को ये टेंट दे रखा था जो ऊपर से कोन की शेप का है, नीचे से सिलेंडर। और यहाँ पर आपको फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि area of canvas used in making of tent. यहाँ पर आपको इन दोनों का जो सी एस है वो आपको प्लस कर देना था और इसका आपका आंसर आएगा 1650 मीटर स्क्वायर, 1650 मीटर स्क्वायर। और सेकंड में आपको 200 रुपए की कॉस्ट से इसका, इसके रुपए बताने थे कि, कि कितने रुपए लगेंगे। तो फिर इसका जो आपका आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा 336000, ये आपका इसका आंसर आ जाएगा। तो फिर ये पूरा का पूरा पेपर था जो मैं आपको बता चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये सारे के सारे आंसर समझ में आ गए होंगे और आप सभी ने बहुत बेहतर पेपर में स्कोर किया होगा। आप सभी अपने मार्क्स जरूर से बताना। बाकी मिलते हैं आपसे इस नेक्स्ट वीडियो में किसी नए के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।